और बुल्टिन की शुरुवात करेंगे सबसे पहले बात हिमाचल पुदेश की शिमला की करेंगे शिमला से खबर ये है कि सीम सुखविंदर सिंग सुखु ने आरसट दिनों से चले आरे सीमिन्ट प्लांट तनाजे की खातमे का एलान कर दिया है सीम ने ट्रक ओपरेटरोस और सीमिन्ट कमपनी के कारियों के साथ बैठट में ऐलान किया है सीम की तरफ से माल भाड़े के नए रेट की गोशना कर दी गई है और ये भी कहा गया है कि कल से दोनों सीमिन्ट प्लांट चालू हो जाएंगे आपको बता दे कि ट्रक ओपरेटरोस से माल भाड़े के तनाजे को लेकर कमपनी ने 15 दिसंबर को दो सीमिन्ट प्लांट बंद कर दिये थे जिसमें से एक है बिलासपूर के बरमारा में जहां पर ACC सीमिन्ट फैक्टरी है और दूसरी है सोलना के दालरा घाट में अमबुजा सीमिन्ट प्लांट दोनों प्लांट बंद होने के बाद से तक्रीबं 35,000 लोगों की रोजी रोटी खत्रे में पड़ गई थी तनाजा सुलजने के लिए इस तरकार तरफ से लगतार कोशिशे की जा रही थी और 68 दिनों के बाद सीम ने आज तनाजे के खात्मे का एलान किया ट्रक ओपरेटर्स पहले सिंगल एक्सिल ट्रक के लिए 11 रुपे हैं 41 पैसे प्रती क्विंटल पर किलोमीटर का किराया लेते थे और मल्ती एक्सिल ट्रक से धुलाई का किराया 10 रुपे 58 पैसे पर क्विंटल पर किलोमीटर था मगर कंपनी ने ये रेट ज्याबा पता कर देने के लिए तैयारी की हामी नहीं भरी थी और इसी के चलते प्लांट भी बन कर दिया गया था बातचीत के बाद सीम ने अब नया रेट जारी कर दिया गया है यानि नई किमत जारी की गया है जिसके मुताबक एक्सिल ट्रक का भाड़ा 10 रुपे 30 पैसे पर क्विंटल पर किलोमीटर और मल्ती एक्सिल ट्रक से धुलाई का किराया 9 रुपे 30 पैसे पर क्विंचल पर किलोमेटर कर दिया गया है इसी पर तनाजा सुलज गया है मगर ट्रक ओपरेटर्स अभी भी नाखुश हैं यानि खुश नहीं हैं हालंकि उन्होंने सीम की बात मान लिए जो सिंगल मल्टी अक्सल है सिंगल अक्सल है उसका रेट 10 रपे 30 पैसे प्रती मित्रिक टर्न पर किलोमेटर क्विंचाइव हुआ है और उसके बाद जो एन्नोल इंक्रीज होता है वह उसी प्रकार से जैसे पहले से चला रहता था वैसे एन्नोल इंक्रीज होगा और जो छोटे मोटे issues है जो हमारे level पर तैय करने वाले नहीं है वो डिप्टी कमिशनर बलासपूर और डिप्टी कमिशनर सोलन अपने अपने स्तर पर तैय कर सकते होंगे और और कंपनी वाले हमारे यहां कोन है इन प्रोजेक्ट में मनोच अंदेल जी बैठे है मनोच जिंदल जी बैठे है और बर्माना ट्रक यूनिन के परदान हमारे रकेश ठाकुर जी है और दाला के ट्रक यूनिन के परदान यह जादेव कॉंडल जी है इसलिए यह सहमती हमारी सरकार के मध्यस्ता से और हमारे जो ट्रक ऑपरेटर्स भाई है जिन्होंने लंबा संगर्श किया इन्होंने एक बवेक का परिचे दिया और कंपनी वालों ने भी बवेक का परिचे दिया जिसके एकान आज ये सहमती बनी है और कल से ये जो दोनों कंपनी हैं खुल जाएगी और जो एक issues है उसको हम आने वाले समय में उसको भी settle किया जाएगा हमारी operators की तरफ से तो कोई सहमती नहीं थी और आज भी सहमती मैं इसको नहीं कहूंगा कि सहमती हमारी लेकिन एक compromising situation में क्योंकि honorable chief minister ने ये freight announce किया है इसलिए हमें इसको accept करने के लावा हमार पास और कोई चारा नहीं कि निच्ची जो public है वह काफी उसमें resentment थी हमने 10-70 से start किया था और आज 10-30 में पहुंचें तो यह कहीं न कहीं एक थोड़ा सा यह कह सकते हैं कि समान जनक है लेकि बहुत ज्यादा हो नहीं है इसमें लूजर अभी भी एक वगम साल का 6-7 लाग रपका revenue का लॉस हमारा होगा लेकि इंडी इंट्रेस्ट आप स्टेट इंडी इंट्रेस्ट आप जनरल पब्लिक इसको सीम साहब के announcement है जिसको में honor करना हुगा इसे खबर पर बात चीत करने के लिए रूख कर लेते हैं शिमला का हमाई साथ हमाई समध आता हमाई साथ ही सही होगी जूचुके रणमीर सिंग रणमीर ये बड़ी खबर आरी हिमाचल प्रडेश से operators और कंपनी के साथ जो 68 दिनों से जो तनाज़ा चल रहा था विवाद चल रहा था वो सुलज गया है मुखी बाते क्या रही जल्दी जल्दी बताईएगा सबसे बड़ी रहात की बात यहां पर यह है कि यह दोनों जो सीमेंट प्लांट जब यहां पर उत्पादन बन हुआ था तो करीब 30 से 35 जार लोग प्रत्यक्ष और आप्रत्यक्ष रूप से जिनकी रोजी रोटी पर असर पर रहा था रोजगार पर असर पर रहा था उसको तो उनको जो है रहत बरी खबर यह है राजे सरकार को भी यहां पर करोड़ों का नुक्सान हो चुका है यहां पर देखें मुख्य बात यही थी कि जो फिर्ट था जो माल भाणा था जिसको लेकर विवाद उपजा था यहां पर उपरेटर यह चाहते थे कि 10 रुपए 71 पैसा उनका रेट था डाला ट्रक यूनियन की बात करें तो 10 रुपए 58 रुपए पर वो चल रहे थे लेकिन उससे जो है यहां पर यह सहमती नहीं बन पारी थी जिस तरह से कंपनी प्रवंदर ने हाथ खड़े कर दिये थे कि यह जो प्लांट है वो बायवल नहीं है क्योंकि रेट जो है जादा है अब सहमती इस पर बनी है तो 10-30 और 9-30 पर बात बनी है तो यहां पर ट्रक उनकी तरब से यह भी का गया है कि वो जो है हलांकि एक फैसला खुश तो नहीं है इस समझोते के लिए वो तयार हुए सहमती के लिए वो त्यार इसले हुए है कि जन हित को देखते हो यहां पर किया गया है और मुख्यमंत्री की बात का भी यहां पर सम्मान रखा जाना चा सी सीमेंट प्लांट की अगर हम बात करें वहां वाली बर्माना वाली जो यूनन है वो तो पहले से जो है अच्छा रेट उन्हें मिल राता ता लेकिन मसला डाला गाट ऑपरेटर यूनन का तो उस पर भी सहमती बनी है कि जो दूसरे जो विवाग है वो उस पर जो सब्सक्राइब के लियाद से लोगों के लियाद से सरकार के लियाद से ट्रक ओपरेटरों के लियाद से एक बड़ी रात की ख़बर जो है आज निकल कर रही है अर्ट सथ दिनों का ये डेड लॉग जो है एक आप मियां पर हुआ है जाते जाते एक और सवाल ये करना चाहे कि विवाद कितने पैसे पर अच्का हुआ था कंपनी एक ही मांग क्या थी ट्रक ओप्रेटर स्किन मांगो को लेकर अड़े हुए थे जाते जब यह विवास उलज गया है तो किस मुद्दे पर विवाद था वो एक बार फिर से दोहरा लिया जाए देखें जो विवाद था वो 14 दिसंबर 2022 को अचानक जब ACC सिमेंट प्रबंदन ने अपना प्रोड़क्शन बंद कर दिया अपने प्लांट को बंद कर दिया वहाँ पर नोटी जो है चस्पा दिया और यह बताते हुए कि यह जो माल भाड़ा है वो जादा है यह जो है उस प्लांट को भी बंद कर दिया गया तो माल भाड़े को लेकर यह पूरा विवाद था यहां पर जो आरूप कंपनी प्रवंदर की तरफ से लगाया जा रहे थे कि ट्रक ऑपरेटर जो है जो भाड़ा बंता नहीं है उससे जादा की वह बसूली कर रहे है और यहां पर हम इसको देखें राजनितिक जुष्ट्री से भी देखें जिस तरह से मुख्यमंतरी सीधे तो नहीं कहते हैं लेकिन परयोक्ष्रूप से वह हमला करते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि पांच साल पूर में सरकार रही ऐसा तब तो नहीं हुआ विवाद तो पहले भी था लेकिन जैस कॉपरेटर रियूनियन और जो कमपनी परवंदर है बिसके भी दो महीने तक ये तनाज़ा चलता रहा और कहीं न कहीं आज इस तनाज़े का खात्मा हो गया विवाद का खात्मा हो गया कल से कमपनी चालू हो जाएगी दस बड़ी बाते हैं जो हम अपने दर्शकों को बता बाते हैं लेकिन फिर भी कॉंप्रोमाइस कर रहे है तो ये पांच भी बड़ी बात है एक से लेके पांच तक हम आपको बढ़ी बाते बताएंगे लेकिन इस वक्त जो बात है वो हम आपको को टीवी स्क्रिन पर दिखा रहें च्छती बात की बात कर लेते हैं सोलन जाला घार में अम्बुजा प्लांट अब चालू हो जाएगा सात्वी बड़ी बात यह है कि पाच दिसंबर से यह दोनों सीमें प्लांट बन थे जैसा की हमारे समवादाता रणवीर बता रहे थे 10.30 रुपए और 9.30 रुपए के नए रेट पर अब यह सहमती बनी है तो 60 दिन बाद यह विवाद यह तनाजा खत्म हुआ है माल भारे को लेकर यह तनाजा ट्रक ऑपरेटर्स की तरफ से शुरू हुआ था सीम सुखविंदर सिंग सुखविंदर ऐलान कर दिया है कि कल से यह दोनों सीमिन्ट कंपनिया काम के लिए चालू हो जाएंगी कंपनी उट्रक ऑपरेटर्स के बीच कई दौर की बाठक हुई कल से दोनों प्लान्ट अब चालू हो जाएंगे इनमें काम चालू हो जाएगा जैसा कि अपसे कुछ देर पहले हमारे समवादात और अडबीर ये बता रहे थे कि प्रतेक्ष रूप से तकरीबन 30,000 से ज़ादा जो रोजगार इस से जुड़े हुए थे इस सिसीमिन प्लान से उन्हें कहीं न कहीं दुश्वारियों का सामना परिशानी का सामना उठाना प फिर 15 दिसंबा से इन दोनों सीमिन कंपनियों ने काम करना बंग कर दिया था इस बीच हमने देखा कि कई दौर की मुलाकाते हुई, मीटिंग हुई, टेबल पर भी बैठे तमाम स्टेक होल्डर्स लेकिन अब जाकर सहमती बन पाई है, सरकार ने कहम रोल अदा किया है, इस के साथ तो हम साथ रहेंगे, इस तरह की बाते उनकी तरफ से कही जाती रही है, तो कहा ये जाए कि हिमाचल में प्लांट से जुड़े हुए लोगों के लिए रहात की खबर ये है कि कल से अब वो इस सीमिन कंपनी में काम कर सकेंगे, और जो दुश्वारियां उन्हें हो र का भी ऐलान कर दिया गया है, पंदर दिसंबर से ये दोनों सीमिन प्लांट बंद थे, प्रिके बाद एक बाद फिर से आपके इस्तक्बाल करते हैं, खबर रामबन से जिला रामबन में सब्डिवेजन गोल के इलाके दलवा संगलदान में जमीन किसकने से गोल रामबन सड तक रास्ते को काफी नुकसान पहुचा है, एक दरजन से ज्यादा मकानों को नुकसान पहुचा है, कई घरों में दराडे पर गई हैं, ख्याल है कि गुजशता दिनों वहाँ जमीन खिसकने का वाक्या पेश आया था, जिसके बाद मकामी अफिक ताफी परिशान नजर जिस्टिक अबिनिस्टिक अपिनिस्टरिशन नजर इमेडियतली जो है, एक दिना आपगी परिशान ताफी खिसीए, वाल पेशान परिशान से था जाए होई आज चपूट पर आया हूँ जो है वो इसमें इंपाक्ट हूँ ही अभी हमारे पास 15 फैमिलीज जो है वो हमने भी लोकेट की ही है अंडर दी इस फंड हमने जो है टेंस यूटेंसिल्स ब्लांकेट्स तोकि अभी ठंड कम उसम है वो इनको प्रवाइड करके सेफर जोन में लिया है सब डिविजनल अग्म जो है वो प्रॉसस करें ताकि इपकोस तो दी स्टी आरफ हैडिट कमीटी बाई डी डी सी ताकि हम इनकीस को भी बेस्ट और नॉम्स क्लियर करें उसके अलावा मैंने स्टीम साथ से और अपने एग्जेकुटिव इंजीनियर पी डव्ली डी जो खुद यहां पर प्रॉस्टेशन के जो हम भो करेंगे हैं What about the restoration of the link road with facility? I have in fact only yesterday at around 11 o'clock मैंने fax message भी की है 52 RCC Griff को यह BRO road है और उनकी तीम यहां पर है खोद उनके जो officer commanding है Gautam Ji वो भी थोडी देर में पहुचके assessment करेंगे जहां तक restoration का तालोग है वो तभी होगी जब geological study होगी जिखने के लिए कि यह sinking activity conclude हुई है नहीं हुई है That is the first thing. अभी जब मैं यहां से आ रहा था तो I could see कि थोड़ा थोड़ा जो है वो stone movement है भी that it is still slightly active. So once the sinking zone जो है वो subside हो जाएगा on war footing basis हम इस road को जो है यह गृफ का defense का road है और मैं शुर करता हूँ कि इसको जल्दी हम restore करेंगे Till that time हम एक alternate हमारा धानम-सलबला road है जो गुल के साथ connect होता है वहां से हमारी गाड़िया जा रहा है Sir, कितनी road length की जो है कितनी road length है जो है Around 500 meters has been impacted जो underlining reason पता चला कि क्या tentatively आगी उस reasons को ascertain करने के लिए I have already you know updated the division commissioner sir they have promised कि आज या early morning में हमारी geological team है either from IIT Jammu or from geological and mining department आगी in the meantime मैंने railways वालों को भी लिखा है because they have also the requisite expertise who आखे देखने की activity कि but it looks to be geological events होते रहते हैं National Institute of Disaster Management National Disaster Management Authority of Central Building Research Institute की जिम्मेदारों ने आज ठाटरी की नई बस्ती का दोरा किया experts की टीम डिस्टिक डोडा के दोरे पर है NDMA की प्रोफेसर डॉक्टर सूर प्रकाश की अगवाई में CBRI के scientist डॉक्टर आर सेवा और NDMI के associate प्रोफेसर डॉक्टर अमीर अली खान यहां हालात का जाइजा लेने पहुंचे इनोंने यहां से कुछ सामपल इखटा किये और मकामी लोगों से बात की ठाटरी के इस एरिया में लैंड स्लाइडिंग से लोगों को नुक्सान उठाना पड़ा है इन माहरीन का कहना था कि हत्मी रिपोर्ट आने तक कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि यह मसला काफी नाजुब नौयत का है यहां आपको फिर एक मरतबा बता दें कि जमीन खिसकती रहने खिसकने से 30 घरों को नुक्सान पहुंचा है और कई घर रहने के काबिल नहीं है इस पूरी बस्ती को गैर महफूस करार दे दिया गया है पहाड अपना जो एक बेस था वो छोड़ गया तो जिसकी वयाद से पहले मकान उसमें क्राइब के बाद 3-4 मकान जो थे वो क्लैस भी हो गए तो सरकार की तरफ से डिफरेंट डिफरेंट टीम्स बीजिए आई गौर्णमेंट आफ इंडिया की एक नेशनल इस्टिटूट डिजास्टर मनेजमेंट की टीम आई थी जिसके हैड थे प्रफैसर डक्टर सूरिय प्रकाश उन्होंने भी अपनी असेस्मेंट की तो अपना पूरा सर्वे करके वो लेके गए हैं जो उनकी रपोर्ट आएग सोशल गुरूप्स जो हैं वो भी फस्लिटेट कर रहे हैं मदद कर लोगों की तो सरकार की तरफ से भी रपोर्ट बगारा जो हम ने इंडिस्टिक अडिस्टेशन स्मिट करनी थी हारी थार्टी स्मिट की हुई है आगे जो डिरेक्शन होगी है कार्ड अंगलिया में आइस इस वदर जिन से ज्यादा रहाईशी मकानात और दुकानों के अलावा चंद गाए के शेटों को नुकसान पहुँचा है कल शाम स्रीनगर ले हाईवे के साथ वाके लाके में शदीद बारिश की वज़े से लैंसलाइड हुई जिस से वहां रहने वाले लोगों में फोहरास पहल गया ताहम इस वाके में इलाके से किसी जाने नुकसान के इतलाथ नहीं है लैंसलाइडिंग की तरह मिलते ही सिवल इंतजामिया पुलिस और फौज के हमरा जाय वकूपर पहुँच गई और रात भार इमदादी का अरवाईया जारी रही रही रेस्क्यू और रिलेफ आपरेशन्स के दोरान मुतासरा अफराद को महफूज मकमात पर मुंत्किल किया गया लैंसलाइडिंग ने सुीनगर सुनमर्ग रोड पर ट्राफिक की नगल हरकत में भी खलल डा जिससे बीकन हुकाम जिसे साफ कर रहे हैं दरी असना मुतासरा खानदानों ने इलजाम जिसे पहार नाजुक हो गए हैं ताहम SDM कंगन ने मुतासरा खानदानों की बाद आबादकारी और मुआवजे की रकेंदहानी कराई है पहार गिर रहाता थोड़ा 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 तो बागी घर वाले तो सब अंदर थे में रोड़ पे देखे रहा था था पेछे मेगा की कमपकरी काम चल रहा है एक को का तो उसे हमने सो बार बोला कि बाई यहां पर स्टिंग मत कीजिए इसकी वजह से हम लोगों को खत्रा है वो लोग हमें रोज यह कहते कि नहीं आप कोई खत्रा नहीं हमने बाइर से टीमेल आई है उन्होंने जांच कर ली है कोई भी कुछ नहीं हो सकता है उन्होंने यहां पे एक खड़े में 1200 बैक सिमट के बरके हम लोग दिया जाए यहां तो यह जमीने हमारी खरीद ले हमें यहां से निकाल दे दूसरी जगा शिफ्ट कर दे जबें जिसमें भी तक दस मकान दस दुकानी और चार काउट्शे डामेज हुए है पर शिपने के कोई जिस वेलिंट नहीं हुई है जैसे इसी वक्त से स्टार्ट कि इस्तवार एनेच दो सो चौबिस पर दोनों तरफ की ट्राफिक बंद हो गई है और हजारों मुसाफिर फसे हुए हैं इंतजामिय का कहना है कि सड़क को जल्द खोल दिये जाएगा लोग और मिशिनरी सड़क को बाहाल करने में मसरूफ है वई जिला गानरेबल के रेजान हिलाके में आसाम राइफल्स की जवान रिलीफ आपरेशन्स अन्जाम दे रहे हैं एड मिनिस्ट्री पेड़ित परिवार को महफूज जगों पर मुंतकल कर रहा है कल इस इलाके में लैंड स्लाइडिंग हुई थी जिसमें चन्द मकान और गाउखानों को नुकसान पहुचा था इस वाके में किसी तरह की जाए नुकसान की इतलात नहीं है हम आपको यह बताते चले कि यहां लैंड स्लाइडिंग के बाद स्विनेगर स्वनमर्ग रोड ब्लॉक हो गई है और क्लिरेंस का काम लगतार जारी है आगे बढ़ेंगे राहूल और प्रेंका गांधी इन दिनों से यहाथी मकाम गुलमर्ग के निजी दौरे पर हैं की गुलमर्ग पहुंचकर अपने भाई के साथ सेरोतफरी कर रही हैं दोनों ने सते समंदर से 14,000 फिट की बलंदी पर वाके कंगदोरी में स्नो बाइक की खूब सवारी की दोनों ने अज़ खुद स्नो बाइक चलाई है और काफी दे तक इसकी सवारी की माज़रे की गुलमर्ग इसनो बाइक असोसियेशन ने राहुल गांदी और प्रेंका गांदी को इसनो बाइक की सवारी करने की दावत दी थी उनकी दावत को कुबूल करते हुए राहुल गांदी और प्रेंका गांदी ने इन लोगों के साथ कई घंटे गुजारे और इन लोगों के साथ तबादले ख्याल भी किया गुलमर्ग में काफी तादाद में लोग इन दिनों मौझूद है और इन दोनों के साथ सिल्फी लेते हुए देखे गए हिंदुस्तानी फाज की मेडिकल टीम तुर्की में आपरेशन दोस्त मकमल करने के बाद वतन वापस पहुँच गई है टीम ने आपरेशन को काम्याब करार दिया है ख्याल है कि मेडिकल और रेस्क्यू टीम को तुर्किया भेजा गया था तुर्किये के कंदरोन और हादे में हिंदुस्तानी फाज ने फील्ड अस्पिताल के जरिये मेडिकल सर्जिकल और इमेजिन्सी वाट चला कर काम किया इसके साथ ही एक सुरे लाब और मेडिकल स्टूर्ट भी कायम किया गया था पाकिस्तान के अक्तसादी बोरान का मनफी असर जिन्दगी तमाम शुबों पर दिखाई दे रहा है अक्तसादी बोरान से एक जानिब अवाम परिशान हैं और बेहाल हैं तो सियासी महास पर भी वहां खीशतान कम नहीं है पाकिस्तान के इक्तसादी बहुरान हर गुजरते दिन के साथ बद से बत्तर होता जा रहा है अशिया जरूरिया पेट्रोलियम मस्नुआइ खुर्दनोश की अशिया की कईमते आस्मान छू रही हैं पाकिस्तान के कई शहरों में आटा 130 रुपए से 150 रुपए किलो मिल रहा है जबकि मुरगी की गोश्ट की कईमत 700 रुपए किलो से तजावस कर गई है इसी तरह कई शहरों में दूद की कईमत 200 रुपए लिटर तक जा पहुची है यह सब ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान के रुपए के कदर डॉलर की मुकाबले में इंतहा हो चुकी है और पहला अमी तबके से टक्सों की वसूल है जबकि दूसरा सबसीडियस तर्फ घरीबों को देना है इनका मजीद कहना है कि आई अ में इफ सिर्फ दो चीजों पर जोड दे रहा है जिसमें पहली चीज टक्स के जरीए रिविन्यु जमा करना है क्यूंकि जो जादा पैसा कमा रहे हैं चाहिए वो निजी सेक्टर हो या सरकारी उनको मुल्क की माईश्य चलाने के लिए हिस्सा देना चाहिए उनके मुताबिक दूसरी चीज सबसरी सिर्फ उस तपके को दी जाने चाहिए जिसको इसकी सबसरी जादा जरूरत है तो यह शर्ते लगाई गई है आईमेफ क के सार इस बुल्टिन में इतना ही कश्मीर लडाख और हिमाचल से जोड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रही है हमारे साथ मुझे दीजिए इजाज़त थादा